Hello दोस्तों, दोस्तों आज हम देखेंगे Two point Perspective, क्योंकि two point perspective JEE mains paper 2 के लिए आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक हॉरिजॉन लाइन निकाली है और ये हॉरिजॉन लाइन मैंने यहाँ एच एल लिखा है। यहाँ पर एक वैनिशिंग पॉइंट 1 और ये कॉर्नर पे वैनिशिंग पॉइंट 2 मैंने दो पॉइंट लिए हैं। तो ये दोनों पॉइंट्स को लेकर हम अब Two point Perspective यहाँ पर बनाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आउटडोर का सीन निकाल रहा हूँ। तो एक मैंने वर्टिकल लाइन ली है स्ट्रेट और उसको ये दो पॉइंट जो है ये वैनिशिंग पॉइंट 1 से ये पॉइंट को ज्वाइन हो जाएंगे। तो ये दो पॉइंट ज्वाइन वैनिशिंग पॉइंट 1 से मैंने किए हैं, वैसे ही वही दो पॉइंट मैंने वैनिशिंग पॉइंट 2 को ज्वाइन किए। तो दोस्तों इस तरह ये हमारा एक मार्केट का सीन या तो फिर शॉप्स आप बोल सकते, तो इस तरह ये मैं यहाँ बना रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो बन गया ये मैं बिल्डिंग बना रहा हूँ। यहाँ पर एक बिल्डिंग अच्छे से आप देख रहे हैं। तो ये बिल्डिंग के लिए जो जो हमें दिखता है बिल्डिंग का वो यहाँ पर बनाने की कोशिश करूँगा। तो नीचे से यहाँ पर जो पॉइंट लूँगा मैं वो एक वैनिशिंग पॉइंट 1 में जाएगा, एक वैनिशिंग पॉइंट 2 में। तो यहाँ पर दो विंडोज़ बना रहा हूँ दोस्तों। विंडो के लिए मैंने वर्टिकल लाइंस लिए, जितने भी वर्टिकल लाइंस आएंगे ये सारे पैरेलल आएंगे। और यहाँ पर जो भी पॉइंट लूँगा मैं वो राइट साइड का अगर है तो वैनिशिंग पॉइंट 2 में जाएगा और लेफ्ट साइड का है तो वैनिशिंग पॉइंट 1 में जाएगा। तो इस तरह ये मैं यहाँ पर दो विंडो, अभी अंदर का अगर पार्ट बना रहे तो ये वैनिशिंग पॉइंट 1 में और इस साइड का अगर है तो ये वैनिशिंग पॉइंट 2 में। तो यहाँ साइड की जो पट्टी दिख रही है वो और ऊपर की जो पट्टी दिखेंगी, क्योंकि हमारे हाइट से अगर ज़्यादा है तो उसका बेस दिखेगा। तो यहाँ पर वो दोनों भी मैं विंडो के जो बेस है ऊपर का जो साइड दिख रहा है उसको मैं डार्क कर रहा हूँ, वो दिखेगा। और साइड में भी मैं डार्क कर लेता हूँ जो साइड दिख रहा है। वैसे ही लेफ्ट साइड में अगर देखेंगे तो उसी तरह जो कॉर्नर आएगा वो वैनिशिंग पॉइंट 2 में जाएगा और वहाँ पर जो पॉइंट मिलेगा, जो क्रॉस है, वो वैनिशिंग पॉइंट 1 से ऊपर के साइड जाएगा। तो ये दोनों भी मैंने दो विंडो राइट साइड निकाले हैं, दो विंडो लेफ्ट साइड निकाले। तो इस तरह हमें ये ड्राइंग करना है। यहाँ पर मैं एक डोर के लिए या तो शटर के लिए यहाँ पर वर्टिकल लाइंस ली है। तो वर्टिकल लाइंस लेने के बाद ये वैनिशिंग पॉइंट 1 में मैं लेके गया था और यहाँ पर देखेंगे तो ये वैनिशिंग पॉइंट 2 जैसा हमने विंडो के लिए किया है उसी तरह यहाँ पर अभी ये जो पॉइंट मिला है ये वैनिशिंग पॉइंट 1 से आपको लेके जाना है। उसके पहले मैं ये साइड की जो पट्टी है उसको शटर का बाहरी पार्ट यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ। तो ये शटर का बाहरी पार्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस तरह ये शटर का बाहरी पार्ट यहाँ पर हमने देख लिया है। वैसे ही राइट साइड में जो शटर है उसके लिए भी मैं यहाँ पर एक पॉइंट लिया हूँ। यहाँ पर मैं शटर नहीं बनाऊंगा, शटर के बजाय यहाँ एक शेड बनाऊंगा। तो दोस्तों इस तरह ये दोनों भी लाइंस यहाँ पर बन गए। बाजू की बिल्डिंग साइड में एक बिल्डिंग मैं दिखा, दिखाना चाहता हूँ कि जो ये बिल्डिंग से बड़ी है, इसके लिए एक वर्टिकल लाइन मैंने ली है। और वर्टिकल लाइन लेने के बाद ये जो पॉइंट है ये वैनिशिंग पॉइंट 1 में आएगा और ये ऊपर का भी वैनिशिंग पॉइंट 1 में ज्वाइन हो जाएगा। तो ये वैनिशिंग पॉइंट 1 में ज्वाइन होने के बाद ये वही पॉइंट है वो वैनिशिंग पॉइंट 2 में। तो बिल्डिंग की साइज़ हम डिसाइड करेंगे कि क्या साइज़ की बिल्डिंग हमें लेनी है। तो यहाँ ये साइज़ मैंने डिसाइड की, नीचे का बेस यहाँ पर आ गया है। तो दोस्तों ये कुछ डिज़ाइन इस तरह दिखेगा। बिल्डिंग का साइड का पार्ट जो है वो बाहर निकला है, तो नीचे का जो पॉइंट है वो वैनिशिंग पॉइंट 1 में जाएगा जो मैंने डार्क किया है। तो यहाँ पर एक बड़ा सा शटर, बड़ा सा डोर, और उसको मैं कुछ इस तरह लेने वाला हूँ। ये दो स्लैंटेड लाइन और ये जो पॉइंट है ये पॉइंट वैनिशिंग पॉइंट टू में जाएगा और वही डोर के वहाँ से स्लैंटेड लाइन यहाँ पर पैरेलल मैंने निकाली है, तो उसको मैं डार्क कर लेता हूँ। लेफ्ट साइड में एक बिल्डिंग बना रहा हूँ, तो ये लेफ्ट साइड की बिल्डिंग आप देख सकते हैं कि जो भी वर्टिकल लाइन मैं लेने वाला हूँ, ले रहा हूँ, उसके जो कॉर्नर ऊपर का और नीचे का जो है ये वैनिशिंग पॉइंट वन और टू में ज्वाइन हो जाएंगे। तो ये नीचे का जो है ये भी वैनिशिंग पॉइंट टू में मैं ज्वाइन कर दूंगा। फिर से नीचे का जो पार्ट दिख रहा है उसको वैनिशिंग पॉइंट टू में मैंने ज्वाइन किया। यहाँ पर एक, एक डोर और ये डोर यहाँ पर मैंने सिंपल सा डोर यहाँ बना लिया है। तो ये थोड़ा बाहरी पार्ट शटर का, तो इस तरह ये आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ थोड़ा सा मैं अलग टाइप में करूँगा क्योंकि ये डोर का जो पिलर्स है वो बाहर के साइड निकले हुए हैं, तो ये पिलर की जो फ्रंट साइड है उसको वैनिशिंग पॉइंट वन में मैं ज्वाइन करूँगा। तो उसको थोड़ा नीचे लेकर वैनिशिंग पॉइंट वन में मैं यहाँ पर ज्वाइन कर दूँगा। तो ये इस तरह आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मेरे ख्याल से मैं जो यहाँ पर आपको बता रहा हूँ वो समझ में आ रहा है। और ये अंदर का जो भी पार्ट आपको दिखेगा डोर के अंदर या तो विंडो के अंदर, उसको डार्क करना है। तो यहाँ साइड की पट्टी जो है वो रह गई थी, तो अंदर का जो है उसको हम डार्क करेंगे, विंडो और डोर। तो इस तरह ये बिल्डिंग्स यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। और भी मैं एक हल्का सा एक साइड में घर निकालूंगा। तो ये कोई डिटेल्स। तो दोस्तों JEE mains paper 2 के लिए यहाँ पर आपको Two point Perspective में भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो उसके मैं memory drawing भी यहाँ पर निकाल के दिखाने वाला हूँ। तो ये पहले बेसिक आपने कर लेना चाहिए और ये मेरे साथ बैठकर आप पेंसिल और पेपर लेकर अगर बैठेंगे और मेरे साथ करोगे तो अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर भी एक मैं छोटा सा घर यहाँ दिखाना चाहता हूँ। ये सिंपल सा घर यहाँ पर बताऊँगा।
तो ये वैनिशिंग पॉइंट टू में, ये वैनिशिंग पॉइंट वन में जाने वाले लाइंस, और साइड की जो दीवार है उसको मैं हल्का सा डार्क करूँगा, ये वैनिशिंग पॉइंट वन में जाएगा। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है कि कौन सी लाइन कहाँ पर जा रही। तो लेफ्ट साइड की जितने भी हम वर्टिकल लाइन लेते हैं उसके पॉइंट वैनिशिंग पॉइंट वन में जाएंगे और राइट साइड के जितने भी पॉइंट्स हैं ये वैनिशिंग पॉइंट टू में जाएंगे। तो इतना आपने अगर फिक्स कर लिया अपने दिमाग में तो आपको two point perspective बनाना कुछ हार्ड नहीं है। तो यहाँ एक डोर बना रहा हूँ, उसको भी मैं शेडिंग कर दूँगा। तो जो साइड के है उसको मैं हल्का सा शेडिंग कर रहा हूँ ताकि अच्छे से समझ में आए कि हमने क्या बनाया है, किस तरह दिखता है। तो नीचे का पार्ट भी यहाँ पर मैं आपको बना के दिखाऊंगा, जो कि फुटपाथ है। तो फुटपाथ किस तरह आता है वो भी मैं यहाँ आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह मैंने ये ड्राइंग किया है। और होने के बाद कंप्लीट जो लाइंस है उसको आपको हल्का हल्का डार्क करना है। तो ये फुटपाथ के लिए मैंने एक कॉर्नर लिया नीचे और वहाँ पर भी एक सिंपल सी लाइन दी। फुटपाथ थोड़ा ऊपर रहता है इसलिए यहाँ पर मैंने वैनिशिंग पॉइंट वन और टू में ये जो पॉइंट है दोनों भी ज्वाइन कर लिए और इसको डार्क टू लाइट करना है, ये याद रखना है। हमेशा एक ही टोन में आप अगर करोगे तो वो अच्छा नहीं दिखेगा, उसका परस्पेक्शन नहीं आएगा। तो इसलिए फ्रंट में जो भी पार्ट दिखेगा वो डार्क और पीछे के जो है वो लाइट। जो एक्स्ट्रा लाइन्स है वो मैंने यहाँ पर इरेज कर लिए, आपको भी इरेज करने। तो दोस्तों जब भी आप कोई भी असाइनमेंट करेंगे या तो question JEE mains paper 2 के लिए जो क्वेश्चंस आएंगे उसके लिए आपको कोई भी ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ नहीं करना है, ये मैं बार-बार बोलता हूँ। तो अगर ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ करोगे तो आपको इसके मार्क्स नहीं मिलेंगे, परसेंटाइल नहीं मिलेगा। तो प्रैक्टिस वैसे ही करो जो आप हाथ से ही बना सके। तो दोस्तों यहाँ मैंने कुछ ट्रीज बनाए नेचुरल लुक देने के लिए। तो यहाँ मैं नीचे का जो रोड है उसको भी मैं शेडिंग करूँगा। ये कुछ लाइंस है, इसको आपको डार्क करने हैं और ये रोड जो है ये भी आपको शेडिंग करना है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ये कमेंट्स में ज़रूर बताना है और आगे आने वाले वीडियोस को भी आपको देखना है। जो नए बच्चे उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.